Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, यह न्यू प्रैक्टिस सेट का 23वां प्रैक्टिस सेट है एंड मैं मध्य प्रदेश वर्ग 2, 3 and UPTGTPGT UPLTGREAD and BPSC TRE 4 and जितने भी फिजिकल एजुकेशन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उन सभी के लिए डेली बेसिस से प्रैक्टिस करा रही हूँ। थ्योरी सेशन आपको देखना है तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, सभी चैप्टर का टॉपिक वाइज थ्योरी मैंने पढ़ाया हुआ है। तो दोस्तों रेगुलरली बने रहिए मेरे साथ। और जैसा कि मैंने यूट्यूब पर पोल डाला हुआ है और जैसा कि आप पोल देख सकते हैं कम्युनिटी पोस्ट में जा कर के कि कितना परसेंटेज कितने नंबर तक का ज़्यादा है, उसके अनुसार आप अनुमान लगा सकते हैं कि कितना कट ऑफ जा सकता है BPSC TRE 3 का। इस पर मैं वीडियो भी बना दूंगी और रिजल्ट भी बहुत जल्द आएगा तो सब क्लियर हो जाएगा और सभी अपना अपना स्कोर जान ही गए होंगे और अनुमान भी लगा पाए होंगे कि मेरा सिलेक्शन हो पाएगा या नहीं, इसलिए आप लगे रहिए। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, लक्ष्य अत्यंत प्रभावित होता है जब। तो लक्ष्य जो है कब अत्यंत प्रभावी होता है? प्रभावित यहाँ पे नहीं है दोस्तों, प्रभावी है। तो लक्ष्य जो है जब स्वयं के लक्ष्यों को प्राप्ति योग्य और आदर्श यथार्थवादी मानते हैं तब वो लक्ष्य प्रभावी होता है। यानी लक्ष्य अत्यंत प्रभावी तभी होता है जब यह स्पष्ट हो, विशिष्ट हो, अर्थात लक्ष्य प्राप्ति योग्य हो और यथार्थवादी हो। क्वेश्चन नंबर 2 है, बिना घाव का हड्डी टूटना क्या कहलाता है? Break of bone without injury is called. तो दोस्तों बिना घाव का हड्डी टूटना सिंपल फ्रैक्चर कहलाता है। जैसे कि साधारण या सिंपल फ्रैक्चर जिसे हम क्लोज फ्रैक्चर भी बोलते हैं, यह हड्डी टूटने पर किसी प्रकार का त्वचा नहीं, चमड़ी नहीं टूटता फटता है, इसको हम सिंपल फ्रैक्चर कहते हैं या क्लोज फ्रैक्चर। जिसमें हड्डी टूटकर त्वचा से बाहर निकल आती है, घाव भी हो जाता है, उसे हम मिश्रित फ्रैक्चर यानी कि कंपाउंड फ्रैक्चर या ओपन फ्रैक्चर कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 है, निम्न में से कौन सा अभिप्रेरणा का पक्ष नहीं है? Which of the following is not an aspect of motivation. तो दोस्तों अभिप्रेरणा यानी कि आवश्यकता या आविष्कार की जननी है, आप जानते हैं जो चीज़ आपकी आवश्यकता होती है उसको करने के लिए आप मोटिवेट होते हैं, अंदर से आवाज़ आती है, प्रेरणा यानी कि इंस्पिरेशन, किसी से इंस्पिरेशन होकर आप काम करते हैं, मोटिवेशन, प्रेरित करना, ये तीनों चीज़ें जो है अभिप्रेरणा का पक्ष है। बट सहानुभूति, सिंपैथी नहीं है। सिंपैथी से आप किसी को कमज़ोर कर सकते हैं, सहानुभूति अच्छा बात नहीं है। क्वेश्चन नंबर 4 है, इम्यून सिस्टम कार्यप्रणाली को विकसित करने के लिए तथा मसल्स ब्रेकडाउन को रोकने के लिए खिलाड़ी कौन सा फूड सप्लीमेंट लेता है? तो दोस्तों, which food supplement do athlete take a improve immune system functioning and prevent muscles breakdown? तो इसके लिए जो खिलाड़ी होते हैं वो ग्लूटामाइन लेते हैं। क्या लेते हैं? ग्लूटामाइन। ग्लूटामाइन एक अल्फा अमीनो एसिड है और जो शरीर में यह प्रोटीन निर्माण के लिए आवश्यक होता है। यह इम्यून सिस्टम कार्यप्रणाली को विकसित करना और मसल्स ब्रेकडाउन को रोकने हेतु खिलाड़ियों द्वारा फूड सप्लीमेंट के रूप में लिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 5 है, अभिकथन से रिलेटेड है दोस्तों। अभिकथन ये है कि अधिक व्यक्ति हेल्थ और फिटनेस क्लब के साथ साथ सामुदायिक शारीरिक सक्षमता कार्यक्रमों में विभिन्न प्रकार के शारीरिक कार्यकलापों में शामिल होते जा रहे हैं। तो बात सही है। तर्क आर है कि शारीरिक कार्यकलाप कार्यक्रमों को तैयार करने, उनके नेतृत्व और मूल्यांकन करने के लिए शारीरिक शिक्षा, व्यायाम विज्ञान और खेलकूद पेशेवरों की ज़रूरत है। तो दोस्तों सच बात है कि आपको Physical Education के कार्यक्रम अगर तैयार करना, उसका नेतृत्व करना, मूल्यांकन, इवैल्यूएशन करना, इन सभी के लिए एक शारीरिक शिक्षक की आवश्यकता है, व्यायाम विज्ञान, खेलकूद पेशेवरों की ज़रूरत है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, ए और आर दोनों सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। दोस्तों इस प्रकार का स्टेटमेंट बेस पे जो क्वेश्चंस आते हैं ज़्यादा कठिन नहीं होते हैं। आपने अच्छे से थ्योरी पे पढ़ा होगा तो दोनों चीज़ों को आप अच्छे से समझेंगे। ए देखेंगे अगर सही है तो आप देखेंगे आर क्या ए के संबंध में कुछ बात कर रहा है, ए से रिलेटेड अगर बात कर रहा है तो आंसर अभी हमेशा होगा कि ए और आर दोनों सही है, आर ए का सही स्पष्टीकरण है। अगर तर्क आर जो है ए से संबंधित नहीं है, कोई अन्य बात कहा गया है बट सही है, तो यहाँ पे वहाँ पे ऐसा आंसर होगा कि आर और ए दोनों सही हैं और ए और आर दोनों सही है बट आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। और कोई इसमें एक गलती होगा तो आप कह सकते हैं कि ए सही है आर गलत है, या आर सही है ए गलत है। इस प्रकार से इसका आंसर दिया जाता है।
क्वेश्चन नंबर 6 है, 100 मीटर दौड़ के दौरान आरंभ से अंत तक इन्हें अनुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। Arrange the following is sequence from start to finish during 100 metre race. तो दोस्तों सबसे पहले 100 मीटर, जैसे कि आप जानते हैं कि 100, 200, 400 मीटर जो स्प्रिंट रेस होती है उसमें 3 कमांड दिए जाते हैं, on your mark set and go. तो on your marks set and go, तो उसके लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, गो से पहले जो हम करते हैं तो वो बंदूक की आवाज़ तानी जाती है। बंदूक की आवाज़ क्या है, एक स्टिमुलस है, प्रेरक है। उस आवाज़ के कारण हम क्या करते हैं, तुरंत दौड़ना स्टार्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ठीक है, स्टिमुलस यानी कि प्रेरक यानी कि स्टिमुलस। उसके बाद उसको सुनते ही हम तुरंत प्रतिक्रिया करते हैं, रिएक्शन करते हैं। आवाज़ को सुनकर, संकेत को पाते ही या तुरंत उसके ऊपर प्रतिक्रिया करते हैं, तो रिएक्शन टाइम यानी प्रतिक्रिया समय। डी के बाद आपका हो जाएगा सी। उसके बाद जो 50 से 60 मीटर की जो दूरी होती है वो एक्सेलरेशन चरण होती है, एकाएक अधिकतम गति को प्राप्त करना शुरुआती चरण में वो एक्सेलरेशन चरण होता है। तो यहाँ पे हो जाएगा acceleration phase, option number B. तो सी के बाद आपका हो जाएगा बी। उसके बाद आप मेंटेनेंस बनाएंगे अपने हिसाब से, अनुरक्षण चरण यानी कि मेंटेनेंस फेज आपका होगा ए, यानी कि आपका DCBA आपको किस ऑप्शन में दिख रहा है, तो DCBA आपका ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है। तो इस प्रकार से आप अच्छे तरीके से स्पोर्ट ट्रेनिंग पढ़ा होगा तो इसका आंसर आसानी से दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 है कि ट्राइसेप्स पेशी का मुख्यतः निम्न में से किस प्रक्रिया से संबंध है। यह दोस्तों ह्यूमरस हड्डी के जो ऊपर है वो बाइसेप्स मसल्स होती है, जो कोहनी के एल्बो फ्लेक्शन में काम आती है, मोड़ने में, और जो ह्यूमरस हड्डी होती है उसके पीछे जो मसल्स होती है ट्राइसेप्स मसल्स होती है, जो एक्सटेंसर मसल्स होती है, इसलिए यह जो है कोहनी को विस्तार करने यानी कि एल्बो एक्सटेंशन यानी कि फैलाने में मदद करती है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 7 का। क्वेश्चन नंबर 8 है, श्वेत रक्त कणिका का मुख्य कार्य है, the main functions of white blood cells. तो दोस्तों ल्यूकोसाइट, जिसे व्हाइट ब्लड सेल्स का वैज्ञानिक नाम, वैज्ञानिक रूप से इसको ल्यूकोसाइट बोलते हैं, यह बैक्टीरिया से शरीर की रक्षा करता है। आप सबको पता है इम्यून सिस्टम प्रदान करता है। तो यह बैक्टीरिया से शरीर की क्या करता है, रक्षा करता है।
और अन्य रोगाणुओं प्रतिविष यानी कि एंटीजन पदार्थों को नष्ट करने में शरीर की सुरक्षा करती है। क्वेश्चन नंबर 9 है कि पेट की मांसपेशी के विकास के लिए मुख्य उपयुक्त व्यायाम है। Which exercise is suitable for abdominal muscles development? तो आप सबको पता है वो होता है आपका सीटअप, यानी घुटने मोड़कर सीटअप लगाना। इसमें जो डायरेक्ट फोर्स पड़ता है हमारे पेट पर पड़ता है। जैसा कि आप जानते हैं अब बीच में अगर फोर्स होता है और अगल बगल आपका एक्सिस और असिस्टेंस होता है तो थर्ड प्रकार का लीवर होता है। तो सीटअप जो है थर्ड प्रकार के लीवर में आ जाएगा और we setup यदि बोलेगा तो फर्स्ट प्रकार के लीवर में आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 10 है कि लंबी दूरी के श्रेष्ठ पुरुष और महिला धावकों में होते हैं। Top male and female long distance runners है। तो दोस्तों लंबी दूरी की दौड़ों में जैसे कि आप जानते हैं इसका राइट आंसर हो जाएगा धीमे स्फुरण वाली ज़्यादा तंतु, यानी कि मोर स्लो ट्विस्ट फाइबर्स। जैसे कि आप जानते हैं हमारे शरीर में रेड मसल फाइबर, मसल्स में red muscle fibre and white muscle fibre होती हैं। जो रेड मसल फाइबर होती हैं वो ऑक्सीजन को ग्रहण करने की क्षमता, बांधे रखने की क्षमता ज़्यादा होती है। जैसे लंबी दूरी की दौड़ एंडोरेंस वाले एरोबिक वाले खेलों में ज़्यादा अच्छे होते हैं, धीरे धीरे संकुचित होते हैं। जबकि जो वाइट मसल फाइबर होता है वह जल्दी जल्दी संकुचित फास्ट ट्विस्ट फाइबर होता है। और जो आपके स्ट्रेंथ वाले अनएरोबिक, जो ऑक्सीजन की बिना जो कार्य होती हैं, स्ट्रेंथ वाले हाई इंटेंसिटी यानी कि उच्च तीव्रता वाले जो खेल होते हैं उसमें आपके क्रियाकलाप होते हैं, उसमें वाइट ब्लड सेल्स ज़्यादा काम करता है। जैसे कि आप कहेंगे कि 100 मीटर दौड़ में कौन सा मसल्स फाइबर ज़्यादा काम करेगा तो वाइट ब्लड सेल्स। और आपका कहेंगे 10,000 मीटर या मैराथन दौड़ में कौन से मसल्स फाइबर काम करेगा तो रेड ब्लड सेल्स। तो जैसा कि आप समझ रेड मसल्स फाइबर, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आप भावना को समझिएगा, कहीं बोलने में मिस्टेक हो जाता है तो जैसे कि आप जानते हैं कि जो स्लो ट्विस्ट फाइबर मसल्स है, स्लो ट्विस्ट मसल्स फाइबर है, धीमी गति वाली मांसपेशियां, ये अधिक ऑक्सीजन ले जा सकती हैं और ईंधन के रूप में वसा और कार्बोहाइड्रेट्स का प्रयोग करके एरोबिक क्रिया को काफ़ी लंबे समय तक जारी रखती है। ये मांसपेशियां अर्थात रेशे लंबे समय तक संकुचन करते रहते हैं, लेकिन कम शक्ति के साथ, हाँ लंबे समय तक करते रहते हैं लेकिन कम शक्ति के साथ। लंबी दूरी के धावकों में धीमे स्फुरण यानी कि स्लो ट्विस्ट फाइबर वाले जो मसल्स फाइबर हैं वो ज़्यादा होते हैं।
क्वेश्चन नंबर 11 है, किसी कार्य को करने की तैयारी की प्रक्रिया क्या कहलाती है? The process of preparing to do a task is called. तो दोस्तों तैयारी का नियम या किसी कार्य को करने से पहले हम उसको तैयारी करते हैं, वार्मिंग अप करते हैं। क्या करते हैं हम? वार्मिंग अप, यानी शरीर को गर्माते हैं। तो जैसे किसी भी कार्य को करने की तैयारी की प्रक्रिया में हम वार्मिंग अप कहते हैं, कहलाती हैं। वार्मिंग अप प्रक्रिया में शरीर को प्रारंभ में हल्के फुल्के व्यायामों से गरमाने से मांसपेशियों का संकुचन दूर हो जाता है और उनमें फैलाव आता है। यह मांसपेशियों को कठिन से कठिन कार्य करने को लिए तैयार कर देता है। वार्मिंग अप से मनुष्य शारीरिक और मानसिक दोनों प्रकार से अनुकूलित हो जाता है। पेशियों में फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ जाती है, ब्लड सर्कुलेशन अच्छा हो जाता है, ऑक्सीजन ग्रहण करने की क्षमता, बांधे रखने की क्षमता ज़्यादा हो जाती है। तो ये सभी चीज़ें हो जाती हैं जिससे खेल प्रक्रिया में चोटें नहीं लगती हैं और फ्लेक्सिबिलिटी बना रहता है। क्वेश्चन नंबर 12 है, निम्न में से कौन सा योगाभ्यास खास तौर पर मधुमेह की बीमारी ठीक करता है? Which are the following yoga exercise is specially beneficial is curing diabetes? तो वह होता है आपका वज्रासन। ठीक है, सूर्य नमस्कार भी डायबिटीज के लिए होता है, याद रखिएगा, जैसा कि क्वेश्चन पूछा हुआ था। तो मंडूकासन व वज्रासन करने से मधुमेह यानी डायबिटीज का रोग दूर हो जाता है। इसी प्रकार अनेक रोग जैसे कि ब्रोंकाइटिस, साइनोवाइटिस, अस्थमा, गठिया, मूत्र विकार, हृदय रोग आदि की योगिक व्यायामों के द्वारा चिकित्सा की जा सकती है। जैसा कि सबके लिए अलग अलग है, इसको एक अलग वीडियो में बताया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 13 है, यहाँ पे आपको मिलान करना है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं राज्यवर्धन सिंह राठौर किसके हैं, शूटिंग के हैं, आप सबको पता है। इन्होंने कांस्य पदक जीता था 2004 एथेंस ओलंपिक में, जबकि अभिनव बिंद्रा 2008 में 10 मीटर एयर राइफल में स्वर्ण पदक जीते थे। तो राज्यवर्धन सिंह राठौर क्या हो जाएंगे शूटिंग में, तो ए का 3 हो जाएगा, ए का 3, ठीक है, ए का 3। और सानिया मिर्जा आप सबको पता है कि ये टेनिस की खिलाड़ी हैं, तो बी का 2। अंजू बॉबी जॉर्ज जो है आप सबको पता है एथलेटिक्स से है, तो डी का 1। नारायण मूर्ति जो है फार्मूला 1 से है, सी का 4। इस प्रकार ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर होता है। क्वेश्चन नंबर 14 है, कि बाइसेप्स फेमोरिस मांसपेशियां हैं, इसके आंदोलन से मुख्यतः उत्पन्न होने वाली प्रक्रिया का नाम है। Biceps femoris is a muscles, the process which is mainly proceed by its movement is called. तो दोस्तों बाइसेप्स फेमोरिस जो है हमारे जांघ के पीछे की मसल्स होती हैं और ये हेमस्ट्रिंग मसल्स का जो भाग होता है, हेमस्ट्रिंग मसल्स तीन मांसपेशियों से मिलकर बना होता है, biceps femoris, semi membranosus and semi tendinous. इन पेशियों का काम होता है घुटने को मोड़ना यानी कि फ्लेक्शन करना। तो आपके राइट आंसर हो जाएगा नी फ्लेक्शन यानी कि घुटने का आकुंचन। अब घुटनों को फैलाने का कौन काम करेगा? तो जो जांघ के ऊपर सामने जो मसल्स होती है क्वाड्रिसेप्स मसल्स, वो फैलाने का काम करेगा। और जांघ के पीछे जो मसल्स होती है हैमस्ट्रिंग ग्रुप की, जो biceps femoris, semi membranous, semi tendinous, ये तीनों ग्रुप जो है आपके घुटने को मोड़ने का काम करेगा। और घुटने को फैलाने और हिप को मोड़ने का काम करता है क्वाड्रिसेप्स जो जांघ के सामने होती है। क्वाड्रिसेप्स मसल्स भी चार पेशियों से मिलकर बना होता है, rectus femoris, vastus lateralis, vastus medialis, vastus intermedius. Question number 15 है, रूथ ई मोट ने स्वास्थ्य शिक्षा का कौन सा उद्देश्य नहीं सुझाया है? Which objective of health education was not suggested by Ruth E Mott? तो यहाँ ने इन्होंने स्वास्थ्य शिक्षा का कौन सा इसमें उद्देश्य नहीं सुझाया है? तो इन्होंने सुझाया है मानवीय संबंधों में सुधार करना, स्वास्थ्य के संदर्भ में सामाजिक उत्तरदायित्व, आर्थिक बचत के संदर्भ में स्वास्थ्य के तथ्य तथा सिद्धांतों का उपयोग। बट यहाँ पे व्यक्तियों को प्रेरित करना इन्होंने नहीं बताया है। इन्होंने चार उद्देश्य बताए हुए हैं। पहला है व्यक्ति का सर्वोत्तम विकास, खासतौर पर शारीरिक और मानसिक भावनात्मक विकास। दूसरा इन्होंने बताया है कि मानव संबंधों को बेहतरीन, खासतौर पर स्वास्थ्य के मापदंड के बिंदु की ओर से। तीसरा उन्होंने वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन और खपत के क्षेत्र में आर्थिक कार्यकुशलता एवं प्रसंग में स्वास्थ्य संबंधी तथ्यों और नियमों का उपयोग करना बताया है। चौथा में उन्होंने नागरिक जिम्मेदारी विशेषतः स्वास्थ्य के मामले में बताया है। क्वेश्चन नंबर 16 है, किसी भी व्यायाम से पहले वार्मिंग अप क्यों जरूरी है? Why is warming up necessary before any exercise? तो दोस्तों अभी जस्ट बताया गया है कि वार्मिंग अप से शरीर गर्म होता है और मसल्स में जो संकुचन होता है वो जो है जो एक कठोरपन होता है लचीलापन में बदलता है। तो लचीलापन बढ़ाने के लिए, ठीक है, लचीलापन बढ़ाने के लिए तो वार्मिंग अप जो है छोटी अवधि की सामान्य क्रियाएं होती हैं जो 25 प्रशिक्षण से पूर्व या खेल से पूर्व किया जाता है। खिलाड़ी को शारीरिक मानसिक क्रियात्मक रूप से तैयार करने में मदद करता है, इसलिए इसको तैयारी का नियम के अंतर्गत भी रखा गया है। यह मानव शरीर के तापमान और लचीलेपन को बढ़ाता है, मांसपेशियों में जो चिपचिपाहट होती है उसको कम करता है, जो तंत्रिका आवेग हैं, जो नर्व इम्पल्स है उसको गति को बढ़ाता है, ठीक है, जिसमें कॉन्शियसनेस बना रहता है और उपापचय की दर में वृद्धि होती है, यानी मेटाबॉलिज्म प्रक्रिया भी अच्छी होती है।
क्वेश्चन नंबर 17 है, 3000 मीटर स्टेपल चेज दौड़ में कितनी बाधा कूद और कितनी पानी कूद होते हैं? तो how many hurdles jumps and how many waters jumps are there in a 300 metre steeplechase race. तो दोस्तों कुल 35 बाधाएं होती हैं। कितनी होते हैं? 35 कुल होते हैं, जिसमें से 28 हर्डल जंप एंड 7 आपके होते हैं वाटर जंप्स। तो 28 और 7 यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, option number B. And question number 18 है कि साधारण बोलचाल में समानता स्वास्थ्य को किस रूप में समझा जाता है? In everyday language health is generally understood. तो दोस्तों लोग साधारण बोलचाल की भाषा में सोचते हैं कि जो हमारा स्वास्थ्य शिक्षा है वह रोग और विकृति से मुक्ति है, जबकि ऐसा नहीं है। WHO का कहना है कि केवल रोग और विकृति से मुक्ति ही स्वास्थ्य यानी हेल्थ नहीं है, बल्कि शारीरिक, मानसिक, सामाजिक रूप से सभी चीज़ों से मुक्त होना या स्वस्थ होना स्वास्थ्य कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 19 है, इनमें से कौन शारीरिक तंत्र है जो शारीरिक व्यायाम में शायद सम्मिलित नहीं होता? शायद शब्द रखा गया है, सबको आपको पता है कि आपका जो सर्कुलेटरी सिस्टम है, कार्डियो रेस्पिरेटरी सिस्टम है, ये तो व्यायाम का मुख्य भाग है। और रेस्पिरेटरी सिस्टम, श्वसन तंत्र पर भी प्रभाव पड़ता है, मसल सिस्टम पर भी प्रभाव पड़ता है, डाइजेस्टिव सिस्टम पर बहुत कम प्रभाव पड़ता है। इसलिए यहाँ पे डाइजेस्टिव सिस्टम यानी पाचन तंत्र आपका राइट आंसर होगा, क्योंकि इसका जो काम होता है मुख्यतः भोजन को पचाना और शोषण करना होता है। क्वेश्चन नंबर 20 है, एक औसत कार्यशील महिला के लिए प्रतिदिन कितना प्रोटीन लेना उपयुक्त बताया गया है? How much protein is considered appropriate for an average working woman to consume daily. तो डेली कंज्यूम एक वर्किंग वुमेन के लिए होता है, प्रोटीन की जो मात्रा होती है एवरेज वो 46 ग्राम होती है, ठीक है। एंड जो प्रोटीन है सारी जीवित कोशिकाओं का बुनियादी ढांचा होता है। इसका जो रचना है एमिनो एसिड से होती है, आप सबको पता है। इन अमीनो एसिड्स में कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन होता है, जबकि जो आपका कार्बोहाइड्रेट और वसा होता है वो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन की मात्रा से मिलकर बना होता है। जबकि ये जो हमारा प्रोटीन होता है वो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन से मिलकर बना होता है। इसमें एक अतिरिक्त तत्व पाया जाता है नाइट्रोजन।
और नाइट्रोजन की उपस्थिति के कारण ही प्रोटीन को कार्बोहाइड्रेट वसा से अलग पदार्थ बनाती है। याद रखिएगा कार्बोहाइड्रेट जो है कार्बन, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन की निश्चित मात्रा से मिलकर बना होता है, जबकि जो वसा होता है कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन की अनिश्चित मात्रा से मिलकर बना होता है। जो प्रोटीन होता है वो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन से मिलकर बना होता है। क्वेश्चन नंबर 21 है, एक संपूर्ण भोजन जो पौष्टिक माना जाता है वह क्या है? A complete food is considered nutritious if it is। तो आप सबको पता है कंप्लीट भोजन को हम बैलेंस डाइट बोलते हैं, और जिसमें सभी पोषक तत्व जो है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण, जल, ये जो है पांचों छह जो पोषक तत्व हैं जिस भोजन में विद्यमान हो और आपकी कंप्लीट डाइट माना जाएगा, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जिसमें भोजन के सभी पौष्टिक तत्व शामिल हों, जिसमें भोजन के सभी पौष्टिक तत्व शामिल हों। One that contains all the nutrients elements of food. Question number 22 है, गामक गुण निम्न में से किसके आधार माने गए हैं? Motor qualities are considered to be the basis of which of the following. तो दोस्तों गामक गुण, गामक का नाम आते ही आप ये याद रखिएगा कि इसमें क्रियाओं की बात कर रहा है, मसल्स के एक्शन की बात कर रहा है, फंक्शंस की बात कर रहा है, मोटर क्षमता यानी कि गति, दौड़, कूद आदि को आप ध्यान में रखिएगा तो आप सही आंसर देंगे हमेशा। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, क्रीड़ा कौशल यानी कि स्पोर्ट्स स्किल। तो गामक गुण इनमें से किसके आधार माने गए हैं? स्पोर्ट्स स्किल्स के। क्वेश्चन नंबर 23 है, यहाँ पे आपको मिलान करना है दोस्तों। यहाँ पे देखते हैं मसल सोरनेस। मसल सोरनेस होता है क्या है कि हार्मोनल इम्बैलेंस एंड आपके जो होते हैं एकाएक, मतलब कार्य करते समय एकाएक आपको तीखा तीखा दर्द हो तो उसे हम मसल सोरनेस बोलते हैं। तो यहाँ पे कार्य सहित दर्द जहाँ पे शब्द आएगा वहाँ पे मसल सोरनेस आपका राइट आंसर होगा। तो मसल सोरनेस होता क्या है कि जब कोई खिलाड़ी मुश्किल भरा या दर्द सहित कार्य करता है तो उसे हम मसल सोरनेस कहते हैं। इसमें पेशी तंतु में सूजन आ जाती है। इसका कारण होता है शरीर में पानी की कमी तथा विद्युतीय अपघटकों में असंतुलन। इसे मसल क्रैम्प भी बोल दिया जाता है कभी कभी। तो यहाँ पे अचानक से पेशी में तीखा दर्द होता है, कार्य करते समय अचानक से दर्द होता है। तो यहाँ पे जहाँ पे कार्य और दर्द दोनों चीज़ आ जाएगा वहाँ पे आपका होगा मसल सोरनेस। तो यहाँ पे देखते हैं मसल सोरनेस क्या हो जाएगा कि अत्यधिक कठिन कार्य के बाद दर्द और असुविधा। तो यहाँ पे कार्य से ही दर्द, यहाँ पे ध्यान रखिएगा इसका की पॉइंट। तो अत्यधिक कठिन कार्य के बाद दर्द और असुविधा।
तो ए का हो जाएगा आपका 2, ए का क्या हो जाएगा 2। एंड फिर ओवर ट्रेनिंग, आप ओवर ट्रेनिंग कर लेते हैं तो क्या होता है, हमारी मसल्स, हड्डी और जोड़ों में लगातार दर्द होता रहता है। तो मसल्स, हड्डी और जोड़ों में लगातार दर्द को ओवर ट्रेनिंग से होता है। तो सी का बी का 3 हो जाएगा। मसल्स पुल मतलब मांसपेशी या टेंडन का आवश्यकता से अधिक खींच जाता है तो उसे हम मसल्स पुल कहते हैं। तो इसमें किसी विशेष स्थान का जो मसल्स है आवश्यकता से अधिक खींच जाएगा तो उसे मसल्स पुल करते हैं। तो यहाँ पे सी का 4 हो जाएगा कि कंकाली पेशियों के रेशों में अचानक स्थानीय लगातार दर्द होना, तो सी का 4 हो जाएगा। एंड मसल्स क्रैम्प क्या होता है? मसल्स क्रैम्प जो होता है वो अनैच्छिक संकुचन होता है एक प्रकार का, या बहुत ठंडा पड़ रहा है या बहुत गर्मी पड़ रहा है, तो इस कंडीशन में तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी का 1, यानी कि मांसपेशियों के रेशों में लगातार दर्द में संकुचन, ये मसल्स क्रैम्प होता है। इस प्रकार यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाता है, option number C. Question number 24 है, इनमें से कौन कारक ऐसा है जिसमें से किसी भी तरह परिवर्तन संभव नहीं होता? Which of the following is a factor that can not be changed in any way. तो दोस्तों ये होता है आपका वंशानुक्रम विशेषता, हेरिडेटरी ट्रेट। दोस्तों आपको जो भी रंग मिल गया है, जिस प्रकार के आपके रूप रंग मिल गया है, आकार मिल गया है, उसको आप चेंज नहीं कर सकते। हाँ, उसके स्ट्रेंथ में, अपने बुद्धिमत्ता में, अपने जो आपकी शक्ति है, साहस है, आपकी जो योग्यता है, उसको आप चेंज कर सकते हैं। जो वंशानुक्रम विशेषता है, जो आप रंग रूप मिल गया है, आपको देखकर ही कोई कह देता है कि नहीं आप उसके भाई हैं, उसके बहन हैं, तो ये सभी विशेषताएं जो है, रंग रूप और बालों का रंग, ये सभी चीज़ें आप परिवर्तन संभव नहीं है किसी भी परिस्थिति में, जो वंशानुक्रम हेरिडिटी ट्रेट्स हैं। क्वेश्चन नंबर 25 है, मांसपेशी की कार्यात्मक कुशलता किस पर निर्भर करती है? Functional efficiency of a muscles depends on. तो दोस्तों ये हमारे जो मसल्स फाइबर होते हैं, red muscle fibre, white muscle fibre, उसके गुणों पर निर्भर करती है। तो रेशो का गुण आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 26 है, मानव शरीर में हिंज संधि पाई जाती है। Hinge joints are found in human body. जैसा कि जानते हैं हिंज संधि जो एक है चल संधि के अंतर्गत आती है। हिंज संधि यानी कि जो कब्जा संधि या कोर संधि भी इसको बोला जाता है, और ये एक दिशा यानी यूनिएक्सियल ज्वाइंट है। जैसे दरवाज़ा एक तरफ खुलता है उसी प्रकार यह एक दिशा में गति करता है। इसके अंतर्गत हमारा एल्बो ज्वाइंट, नी ज्वाइंट, उंगलियों का जोड़, जबड़ों का जोड़ आता है। तो यहाँ पे क्या राइट आंसर हो जाएगा आपका? Elbow joint.
यहाँ पे जो आपका कोहनी श्रोणी है यानी कि जो पेल्विक है, तो हमारा जो श्रोणी एंड कंधा, ये दोनों चीज़ें shoulder ball and socket joint के अंतर्गत आता है। रिस्ट ज्वाइंट आपका कॉन्डिलॉइड ज्वाइंट के अंतर्गत आएगा। क्वेश्चन नंबर 27 है, हृदय वाहिका सहन शक्ति क्षमता होती है, कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस कैपेसिटी is. तो दोस्तों कार्डियोवैस्कुलर जो होती है वह यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा एरोबिक स्ट्रेंथ। जो ज़्यादा समय की क्रियाएं होती हैं उसमें कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस कैपेसिटी ज़्यादा होती है, एरोबिक स्ट्रेंथ यहाँ पे राइट आंसर होगा। ठीक है, यानी कि हृदय वाहिका सहन क्षमता वायवीय शक्ति होती है। यह हृदय एवं फेफड़ों द्वारा शरीर की कार्यरत मांसपेशी ऊतकों को ऑक्सीजन युक्त रक्त की आपूर्ति करने की योग्यता एवं मांसपेशियों द्वारा विभिन्न गतिविधियों हेतु ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए ऑक्सीजन का प्रयोग करने की योग्यता से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 28 है, कोशिका में ऊर्जा का उत्पादन का सक्रिय स्थल है। The active site of energy production is in a cell. तो आप सबको पता है वो कौन है। जब हमारा जो पल्मोनरी धमनी होता है फेफड़ों में जाता है, वहाँ से जो फेफड़ों में एल्वियोलाइज होता है उसके द्वारा गैसों का आदान प्रदान डिफ्यूजन प्रोसेस होता है, वहाँ से जो ऑक्सीजन होता है रक्त में आ जाता है और रक्त का जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है बाहर निकल जाता है, तो रक्त शुद्ध हो जाता है। शुद्ध रक्त जो है जिसमें हीमोग्लोबिन होता है, हीमोग्लोबिन जो है ऑक्सीजन को ग्रहण करके कहाँ ले जाता है, तो शुद्ध रक्त पल्मोनरी शिराओं के द्वारा बाएं अलिंद में आता है, बाएं अलिंद से बाएं निलय में जाता है, बाएं निलय से एरोटिक वाल्व के रास्ते महाधमनी में जाता है, महाधमनी से उनके शाखाओं के द्वारा विभिन्न कोशिकाओं में पहुंचा दिया जाता है। और कोशिकाओं में जाकर के दो क्रियाएं होती हैं, अनएरोबिक रिस्पायरेशन और एरोबिक रिस्पायरेशन, यानी ऑक्सी अनॉक्सी श्वसन, जिसमें से आपका जो अनॉक्सी श्वसन होता है वो आपका सबसे पहले जाता है कोशिका द्रव्य में, जिसमें पायरुविक अम्ल का निर्माण होता है, 2 पायरुविक अम्ल 2 ATP का निर्माण होता है, वो आपका कोशिका द्रव्य में संपन्न होता है ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया। और उसके बाद जाता है 2 पायरुविक अम्ल आपका माइटोकॉन्ड्रिया में, माइटोकॉन्ड्रिया में कुल 36 ATP का निर्माण होता है। और एरोबिक रिस्पायरेशन ऑक्सीजन की उपस्थिति में ऊर्जा का निर्माण होता है, ग्लूकोज के विघटन होता है जिससे ऊर्जा का निर्माण होता है। तो ऊर्जा उत्पादन का सक्रिय जो स्थल है, साधन है मानव शरीर में, वो है माइटोकॉन्ड्रिया। और फिर उस ATP को कहाँ जहाँ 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 जिस अंग को ऊर्जा की जरूरत होती है वहाँ वहाँ उसको भेज देता है।
क्वेश्चन नंबर 29 है, 30 सेकेंड सिटअप से इनमें से किसका परीक्षण होता है? 30 second of situp test which of the following. तो आप सबको पता है यह पेट की शक्ति, सहन शक्ति, पेट की शक्ति, गति और लचीलापन को बढ़ाता है। ठीक है, यानी कि या सॉरी दोस्तों, यहाँ पे पीठ वाला आपका ऑप्शन मैंने गलत बता दिया है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, पेट की शक्ति, सहन शक्ति और गति। ठीक है, abdominal strength, endurance and speed. Question number आपका 30 है कि कबड्डी खेल मैदान में बक लाइन और बोनस लाइन के बीच कितनी दूरी होती है? What is distance between baulk line and bonus line in kabaddi playing field. जैसा कि आप जानते हैं जो मेल्स के लिए यानी पुरुषों के लिए जो होता है कबड्डी का मैदान 13 × 10 मीटर होता है और महिलाओं के लिए 12 × 8। जो 13 × 10 मीटर होता है मैदान, उसमें से सेंटर लाइन से बक लाइन की दूरी 3.75 यानी 3.75 मीटर, फिर बक लाइन से बोनस लाइन की जो दूरी होती है 1 मीटर और बोनस लाइन से एंड लाइन की दूरी 1.75 मीटर। तो यहाँ पे बक लाइन से बोनस लाइन के बीच की दूरी पूछा है, तो यहाँ पे 1 मीटर आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 31 है, टी टेस्ट इस संभावना पर आधारित होता है कि दो प्रतिदर्शों के मध्य, तो दोस्तों टी टेस्ट दो प्रतिदर्शों के मध्य दोनों में सामान्य भेद को आधारित होता है और इस परीक्षण को वर्ष 1908 में विलियम सीली गॉसेट ने प्रारंभ किया था। क्वेश्चन नंबर 32 है, सभी भारतीय खेल दल किसी भी अंतर्राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिता में किस बैनर के अंतर्गत भाग लेते हैं? तो दोस्तों ये सभी जो है भारतीय ओलंपिक संघ, इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के अंतर्गत भाग लेते हैं और इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन भारतीय ओलंपिक संघ की स्थापना 1927 में हुआ था, बैरन पियर सर दोराबजी टाटा के निर्देशन में, और पहले अध्यक्ष भी वो बने और वर्तमान अध्यक्ष पीटी उषा हैं और भारतीय ओलंपिक संघ के प्रथम महिला अध्यक्ष बनी हैं। और वर्तमान में सभी भारतीय खेल दल किसी भी अंतर्राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिता में भारतीय ओलंपिक संघ के बैनर के अंतर्गत ही भाग लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 33 है, वॉलीबॉल के इंडोर खेल परिसर में छत की ऊंचाई FIVB यानी कि फेडरेशन इंटरनेशनल वॉलीबॉल संगठन जो होता है अंतर्राष्ट्रीय वॉलीबॉल संघ के नियम के अनुसार किसी भी अंतर्राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिता में कितनी छत की ऊंचाई होती है दोस्तों? तो आप सबको पता है 12.5 मीटर होती है। ठीक है, इंडोर गेम के लिए छत की ऊंचाई वॉलीबॉल में 12.5 मीटर, बास्केटबॉल के लिए 9 मीटर और बैडमिंटन के लिए 7 मीटर।
क्वेश्चन नंबर 34 है, कृष्णा पुनिया किस खेल से संबंधित हैं? दोस्तों यह संबंधित हैं एथलेटिक्स से, जिसमें से ये चक्का फेंक यानी डिस्कस थ्रो से संबंधित हैं। क्वेश्चन नंबर 35 है, मानव शरीर के वजन का कितना परसेंट वजन कंकाल मांसपेशियों का होता है? What percentage of human body weight in made up of skeletal muscles. तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं हमारे शरीर के भार का 45% भार केवल मसल्स का होता है, मांसपेशियों का। और उसमें से जैसे कि आप जानते हैं मसल्स 2-3 प्रकार के होते हैं, ऐच्छिक, अनैच्छिक और हृदय पेशियाँ। तो उसमें से जो ऐच्छिक पेशियाँ होती हैं जिसे हम स्केलेटल मसल्स बोलते हैं या रेखित पेशियाँ बोलते हैं, उसकी जो परसेंटेज होती है तो कुल मसल पूरे शरीर का मसल्स जो है पूरे शरीर के भार का 45% भाग पाया जाता है मांसपेशी का, उसमें से 40% केवल कंकाल मांसपेशियों का पाया जाता है। तो यहाँ पे 40% आपका राइट आंसर हो जाएगा। जैसा कि जानते हैं आपके हमारे शरीर में कुल 639 मांसपेशियां पाई जाती हैं, उनमें से 400 पेशियां केवल कंकाल पेशियों से होती हैं। दोस्तों ये था आज के सेशन में 35 क्वेश्चंस। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए, और जिस भी क्वेश्चन में डाउट होगा उसे भी बताइए, हम सब मिलकर उसे सॉल्व करेंगे। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए जिससे और लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।